आज हम संयोक और प्राइक्ता से संबंदित कुछ मज़ेदार उदाहरन देखेंगे एक डिब्बे में कुछ पर्चियां हैं जिन पर 11 से 17 तक की संख्याएं लिखी है डिब्बे में से बिना देखें एक पर्चिया निकालने पर उस पर एक समसंख्या यानी even number लिखी होनी की प्राइक्ता यानी probability ग्यात कीजिये डिब्बे में कुल साथ पर्चियां हैं जिन पर 11, 12, 13, 14, 15, 16 और 17 इन में से एक संख्या लिखी है इसलिए यदे बिना देखे डिब्बे में से एक परची निकाली जाती है तो हमें इन में से एक संख्या प्राप्त होगी यानि कि परची निकालने के प्रयोग के परिणामों की कुल संख्या यानि Total Number of Outcomes of Experiment साथ है यहां एक संख्या प्राप्त करना एक घटना यानि इवेंट है चुकि निकाली गई परची पर संख्या 12, 14 और 16 हो सकती है इसलिए हम कह सकते हैं कि एक संख्या प्राप्त होने की घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या यानि Number of Favorable Outcomes तीन है किसी घटना के होने की प्राइक्ता बराबर उस घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या बटे प्रयोक के परिणामों की कुल संख्या है इसलिए निकाली गई परची में सम संख्या लिखी होने की प्राइक्ता तीन बटे साथ होगी अगला उदाहरण हर्ष ने लोटरी की 10 टिकेट खरी दी यदि लोटरी में कुल 4500 टिकटों की पिकरी हुई होगी तो हर्ष को लोटरी लगने की प्राइक्ता क्या होगी यहां लोटरी के टिकटों की कुल संख्या 4500 है प्रतिक टिकट पर लोटरी लगने की संभावना बराबर है हम कह सकते हैं कि यहां प्रयोग के परिणामों की कोलसंख्या 4500 है इन में से हर्ष ने 10 टिकट खरीदे है इस तरह से हर्ष को लोटरी तब लगेगी जब उसके द्वारा खरीदे गए 10 टिकटों में से किसी एक को चुना जाएगा इस तरह से हर्ष के लिए लोटरी लगने के अनुकूल परिणाम 10 है हम चानते हैं कि किसी घटना के होने की प्राइक्ता बराबर उस घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या बटे प्रयोग के परिणामों की कुल संख्या है इसलिए यहां हर्ष को लोटरी लगने की प्राइक्ता होगी 10 पटे 4500 बराबर 1 पटे 450 अगला उदाहरण मान लीजिए आपके पास 3 सिक्के हैं इन सिक्कों को उच्छालने के प्रयोग में दो सिक्कों पर चित और एक सिक्के पर पट प्राप्त होने की प्राइक्ता क्या होगी जब हम तीन सिक्कों को उच्छालते हैं तो इस प्रयोग के परिणाम इस प्रकार है इस तरह से तीन सिक्कों को एक साथ उचालने पर प्रयोग के परिणामों की कुल संख्या आठ है हमें दो सिक्कों पर चित और एक सिक्के पर पठ प्राप्त होने की प्राइक्ता ज्याद करनी है क्या आप पता सकते हैं इस थिती के लिए अनुकूल परिणाम कितने होंगे? सूचिये, सूचिये बिल्कुल सही, यहां ऐसी तीन स्थितियां हैं जब हमें दो चित और एक पट प्राप्त होगा यानि कि इस प्रयोग में अनुकूल परिणामों की संख्या तीन हैं चुकि किसी घटना की प्राइक्ता बराबर अनुकूल परिणामों की संख्या बटे प्रयोग के परिणामों की कुल संख्या है इसलिए यहां दो सिक्कों पर चित और एक सिक्के पर पठ प्राप्त होने की प्राइक्ता तीन बटे आठ है तो आज हमने देखे संयोग और प्राइक्ता से संबंदित कुछ मजेदार उधारण अगले वीडियो में देखेंगे इनसे जोड़ी कुछ साधारन गलतियां